साथियों, सभी को नमस्कार, जैसा आप सभी को विधित है कि प्रक्रिया में कुछ बदलाव किया गया है और अब हमें अपने वीडियोस TTC चैनल पर अप्लोड ना करके हमारे स्वयम के चैनल पर अप्लोड किया जाने हैं, तो ये मोबाइल द्वारा कैसे किया जाना है, इस सबाबत आप इस वीडियो का अब लोकन कर सकते हैं, क्योंकि आपके लैप्टॉप या डेक्स्टॉप यदि आपके पास उपलब्द है तो उससे तो प्रक्रिया बहुत आसान है, आप उससे आसानी से कर सकते हैं, किन्तु मोबाइल से कई बार इसमें कटना ही आती है, तो आपके स्वयम के जीमेल अकाउंट को, और जब से हमें हमारे नोडल अदिकारे द्वारा खुद के चैनल का यूजरनेम और पासवर्ड प्रवाइड किया गया है, तब ही से जीमेल में हमारे खुद की इमेल आईडी के अलावा एक और इमेल आईडी भी रखी है, जिसमें क आप लोग accept invitation करके और पुरानी प्रक्रिया नुसार TTC चैनल पर वीडियो अपलोड करते थे, कि तो अब हमें चूंकि हमारे चैनल पर वीडियो अपलोड करने हैं, तो मैं उसकी प्रक्रिया की जानकारी आपको दे रहा हूँ, सबसे पहले जैसा स्क्रीन पर प्रदर्शित हो रहा है, आप Gmail इस पर क्लिक करेंगे, और उपर यदि देखेंगे तो आपके महाविद्याले का एक icon create किया हुआ, जिससे आप username, password से आपने enter किया था, आप यदि इस E पर क्लिक करेंगे, right corner में, तो आपको खुद के mobile में जितने भी account Gmail के बने हैं, वे दिखेंगे, तो आ आप username और password से enter करेंगे, login करेंगे, तो आपके पास basically YouTube इस तरह से लिखा मिलेगा, और TTC दोरा भेजा गया, एक invitation मिलेगा, आप जब इसको क्लिक करेंगे, तो पूर्व की प्रक्रिया के अनुसार, इसमें accept invitation करना है, accept invitation करते ही, हमारे mobile में इस तरह से YouTube की screen खुल जाएगी, जहां पर आप देखेंगे, तो उपर right corner में ये तीन बिंदिया है, इनको click करने के बाद आप नीचे जाएगे, तो desktop site नाम का option है, इस desktop site में, आप यदि देखेंगे, तो पहले की प्रक्रिया नहीं अपना नहीं, अभी आप देखेंगे, तो हमारा channel desktop person का खुला हुआ हुआ यहां उपर लिखा हुआ है, हमारे channel का icon E, या आपके माविद्याले का जो भी icon है, यदि ये नहीं है, तो आप switch account करके E पर जा सकते हैं, और साथ में एक तीर बना हुआ है, और इस तीर को जब हम click करेंगे, तो हमसे पूछा जाएगा, यदि आप screen को नीचे लाएंगे, कि select file, इस select file को click करने पर आपके सामने option आ रहे है, camera, video, recording and files, तो यहां पर चूंकि हमारे mobile में एक file के तरह हमारा पुराना बनाया गया video, save है, सुरक्षित है, तो इस file को click करने के बाद, हमारे mobile में पूरी एक list खुल जाएगी, और हम अपना video जिस भी नाम से save किया है, वो select करक और upload कर सकते हैं, upload करने पर नीचे आप देखेंगे कि आपसे पूछा जा रहा है, is it made for kids, तो यहां पर आपको no करना है, दो बार next दबाना है, और नीचे आप देखेंगे तो processing हो रही है, देखें नीचे 50, 54, 56, and यह सारा चुकी, यह dummy video है तो मैं भी इसको upload नहीं कर रहा जब यह हो जाएगा तब आप देखेंगे right corner नीचे next लिखावा है, next करके आप upload होने के बाद इसको publish कर सकते हैं, तो साथी हम आप सभी का धन्यवाद